नमस्कार, स्वागत है आपका सेहतमंद नुस्खे में। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। दोस्तों, क्या आप परेशान है रूखी यानी कि DRY SKIN से? और सर्दियों में आपकी ये परेशानी अब और भी बढ़ गई है, तो परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपकी इसी परेशानी को देखते हुए हम हाजिर हैं आज ये वीडियो लेके, जिसमें हम आपको बताएंगे कि आखिर क्यों विंटर में हमारी स्किन और भी ड्राई हो जाती है और इसे ठीक करने के लिए आप क्या कुछ कर सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी ही सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि जब भी ऐसे कोई नई वीडियो आए तो उसके नोटिफिकेशन आपको मिले सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पर। सर्दियों का मौसम आते ही चेहरे में भी बदलाव आने लग जाते हैं, चेहरे में ड्राइनेस आने लगती है। सर्दियों का मौसम आपसे पहले आपकी त्वचा महसूस करती है। आपकी त्वचा सर्दियों की आहट से ही बदलने लगती है। त्वचा रूखी, बेजान हो जाती है और उसकी चमक कम होने लगती है। कई बार आप सर्दियों में इस तरह के खास लोशन भी इस्तेमाल करते हैं जो स्पेशली सर्दियों की स्किन के लिए बनाए जाते हैं। इसके बावजूद आपकी स्किन रूखी रहती है, कई बार उसमें इचिंग भी होती है। तो इससे पहले कि हम आपको ये बताएं कि आप विंटर ड्राइनेस की इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इसे सॉल्व करने के लिए आपको अपनी डाइट में क्या कुछ शामिल करना है, उससे पहले जान लीजिए कि आखिर किन-किन कारणों से आपकी जो स्किन है वो सर्दियों में और भी ज़्यादा ड्राई हो रही है। सेंट्रल हीटिंग। सर्दियों के दिनों में आप दिन भर सेंट्रल हीटिंग में रहते हैं। ये आपकी त्वचा की प्राकृतिक नमी चुरा लेता है। ऐसे में आप कोई गर्म जैकेट पहन कर रख सकते हैं या फिर ह्यूमिडिफायर भी लगा सकते हैं। ये हवा में नमी को वापस ले आता है और इस तरह आपकी त्वचा की नमी भी बनी रहती है। कोशिश करें कि इसे कूल मिस्ट वर्जन में ही चलाएं। ना करें ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल। बहुत ज़्यादा गर्म पानी का इस्तेमाल भी त्वचा में रूखापन लाता है। इससे त्वचा पर सफ़ेद रंग की परत जम जाती है। हाथ धोने या नहाने के लिए गर्म पानी के बजाय गुनगुने पानी का इस्तेमाल करें। इससे काफ़ी हद तक त्वचा की नमी को खोने से बचाया जा सकता है। वहीं हम सर्दियों में पानी पीना भी कम कर देते हैं, जिसकी वजह से पूरे शरीर में डिहाइड्रेशन होने लगती है। इसका संकेत सबसे पहले हमारी त्वचा देती है। इसीलिए ज़रूरी है कि सर्दियों में भी दिन भर में कम से कम 8 से 10 ग्लास पानी आप ज़रूर पिएं। कम करें साबुन का इस्तेमाल। कुछ साबुन काफ़ी हार्ड होते हैं, ये त्वचा को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इससे त्वचा का नेचुरल ऑयल कम होने लगता है और वो रूखी और बेजान हो जाती है।
इसीलिए इस मौसम में साबुन का इस्तेमाल कम से कम करें। इसकी जगह पर आप हर्बल या नेचुरल प्रोडक्ट इस्तेमाल कर सकती हैं। खुद को मॉइस्चराइज रखें। सर्दियों का मुकाबला करने के लिए त्वचा को एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन की ज़रूरत होती है, इसीलिए ज़रूरी है कि आप टाइम टू टाइम खुद को मॉइस्चराइज करते रहें। नहाने से पहले बॉडी पर तेल लगाना एक अच्छा विकल्प है। इसके अलावा आप नहाने के बाद भी किसी भी अच्छी कंपनी का बॉडी लोशन अप्लाई कर सकते हैं या फिर आप नहाने के बाद भी कोई भी तेल लगा सकते हैं। सरसों का और ऑलिव ऑयल बेस्ट है। ये तो बात हुई विंटर ड्राइनेस से बचने के लिए आपको क्या नहीं करना है। अब बात करते हैं विंटर ड्राइनेस को कम करने के लिए क्या करें। तो सबसे ज़रूरी है कि आप अपनी डाइट पर ध्यान दें। अगर आपकी डाइट अच्छी है तो आपकी स्किन खुद ब खुद ग्लोइंग बन जाएगी, दिन भर वो फ्रेश फील करेगी। कोशिश करें कि आप ज़्यादा से ज़्यादा हरी सब्जियों को, फलों को अपनी डाइट में शामिल करें। साथ ही जो ज़रूरी फैट होते हैं उन्हें भी अपने आहार में लेना बिल्कुल ना भूलें। त्वचा को कोमल बनाने के लिए विटामिन्स बहुत ज़रूरी हैं। ख़ासतौर पर विटामिन ए, बी और ई युक्त खाद्य पदार्थ का सेवन आपको ज़रूर करना चाहिए। त्वचा का रूखापन दूर करने और त्वचा को मॉइस्चराइज करने के लिए हरी और पत्तेदार सब्जियों का खूब सेवन करना चाहिए। खान पान के साथ ही ध्यान रखें कि चाय या फिर अन्य तरल पदार्थ लेते समय तुलसी और अदरक जरूर डालें। इसके अलावा अगर आप ग्रीन या फिर लेमन टी पीते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा होगा। खान पान में मौसमी फलों के साथ साथ हरी सब्जियां तो आपको शामिल करनी ही है, साथ ही आपको अपनी डाइट में शामिल करने हैं गाजर, सीताफल और आंवला, क्योंकि इनमें vitamin C, vitamin E, vitamin B complex और विटामिन ए भरपूर मात्रा में होता है और ये सभी पोषक तत्व आपकी स्किन के लिए बहुत ज़रूरी है। चलिए जानिए हमारे साथ कुछ ऐसे फूड आइटम जिन्हें विंटर ड्राइनेस से बचने के लिए आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। टमाटर। टमाटर में लाइकोपीन होता है जो आपकी स्किन के लिए बहुत ज़रूरी है। शहद। शहद में एमिनो एसिड, विटामिन्स और कार्बोहाइड्रेट होता है। सोयाबीन। सोयाबीन में विटामिन ई और प्रोटीन होता है जो आपकी स्किन के लिए बहुत ज़रूरी है। इसी के साथ गाजर। गाजर में क्रेटोनॉइड होता है जो आपकी स्किन के लिए एक ज़रूरी पोषक तत्व है। Broccoli. Broccoli vitamin A, vitamin C और क्रेटोनॉइड से भरपूर होता है और ये सभी पोषक तत्व विंटर ड्राइनेस से आपकी स्किन को बचाते हैं।
इसके अलावा आप नट्स जैसे कि बादाम को भी अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। बादाम में भरपूर मात्रा में विटामिन ई होता है। एक और ड्राई फ्रूट है, वो है खुबानी। खुबानी में कैरोटीनॉइड और एंटीऑक्सीडेंट होते हैं और ये दोनों ही पोषक तत्व आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाने में मदद करते हैं। इसके अलावा आप कुछ फेस पैक भी लगा सकते हैं जो कि बिल्कुल नेचुरल हो, जैसे कि एलोवेरा के साथ शहद, संतरा, पपीता, गाजर, सेब, बादाम मिलाकर आप एक फेस पैक तैयार कर सकते हैं जो विंटर ड्राइनेस को कम करने में आपकी मदद करेंगे। इससे आपकी त्वचा की जो खोई हुई नमी है वो वापस लौट आएगी। ये सभी पोषक तत्व आपके स्किन को पोषण देने और मॉइस्चराइज करने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कोशिश यही करें कि ज़्यादा से ज़्यादा इन्हें अपनी डाइट में शामिल करें। अगर आप हेल्दी खाएंगे तभी आप हेल्दी रहेंगे। आज इस वीडियो में इतना ही। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। अगर आप हमसे कुछ और भी जानना चाहते हैं तो आप वो भी हमें बता सकते हैं। आज इस वीडियो में इतना ही। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman Khan को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।